नमस्कार दोस्तों, रामकैलाश दोस्तों, pratapgarh blogs में आप सबका स्वागत है। आज दोस्तों हम बात करूंगा दुधारू पशुओं का एक पहचान आपको हम बताऊंगा। अगर उस पहचान को आप ध्यान रख के अपने गाय भैंस खरीदते हैं या पशुपालन करते हैं तो आप लोगों को काफ़ी हेल्प मिलेगा और दुधारू पशु की पहचान कर पाएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा दूध देगी और ज़्यादा से ज़्यादा आप दूध पाएंगे। तो वो एक पहचान क्या है दोस्तों, सभी पशुपालक को खास ध्यान रखना है। अगर वही एक पहचान है आपके पशु के अंदर तो दूध वो ज़्यादा मात्रा में देगी। वो पहचान क्या है दोस्तों, इस वीडियो में बताने वाला। वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखें, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पहली बार चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारा हर वीडियो आपको मिलता रहे। आपको मन कोई सवाल सुझाव है नीचे कमेंट जरूर करें। अगर दोस्तों हम पहचान की बात करें तो सिर्फ एक पहचान ऐसा है दोस्तों, अगर वही आप ध्यान में रखते हैं तो आप कोई भी पशु खरीदते हैं तो उसमें आप धोखा नहीं खाएंगे, उसमें आप घाटा नहीं खाएंगे, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही रहेगा। वो पहचान दोस्तों यही है कि जब भी आप पशु खरीदें तो जो पहला पॉइंट है उसकी धार जो होती है दोस्तों मोटी होनी चाहिए, बिल्कुल मोटी। अगर आपकी पशु ज़्यादा दूध देने वाली भी है, धार बहुत पतला है, तो क्या है, आप जब भी दूध निकालेंगे तो दूध बहुत देर से निकलेगा। जहां पाँच मिनट में दूध निकालने को होता है वहां आपका पंद्रह मिनट लग जाएगा दूध निकालने में। तो ऐसा दोस्तों अक्सर देखा जाता है कि जो गाय या भैंस के दूध जितनी देर में हम निकालते हैं उतना दूध उसका कम होता चला जाता है, भले वो कितना भी दुधारू पशु हो। अगर जिस पशु का धार मोटा है तो उसका दूध जो है हम जल्दी निकालेंगे। तो धार पर डिपेंड करता है कि कितनी मोटी धार है और किस हिसाब से दूध देगी। जिस पशु का दोस्तों धार ही बहुत पतला होगा वो दूध ज़्यादा नहीं दे पाएगी। कारण यही आता है कि हम दूध निकालने बैठेंगे तो उसका जो है धार जब भी हम दाबेंगे तो धार पतली निकलेगी। पतली धार निकलने की वजह से, दूध कम निकलने की वजह से हमें दूध निकलने में ज़्यादा समय लग जाता है। तो ज़्यादा समय जब भी लगेगा आपको दूध निकालने में, तब दोस्तों ये देखने को ज़रूर मिलता है कि आपकी जो गाय भैंस है दूध कम देगी। भले वो दुधारू पशु है लेकिन धार पर डिपेंड करता है, क्योंकि दोस्तों हम भी पशुपालन लगभग सात आठ वर्षों से कर रहे हैं। हमारा जो अनुभव रहा है हम अपने अनुभव के हिसाब से आपको बता रहे हैं। हमने भी ऐसा गौर किया है, देखा भी है कि जिस पशु की ज़्यादा धार मोटी है वो पशु ज़्यादा दूध देती है, और जिसका धार पतला है उसको कितना भी हम खिला देंगे, डाइट प्लान दे देंगे, चोकर दे देंगे, दलिया दे देंगे, फिर भी आपको देखने को मिलेगा कि उसका जो पूरा दूध है आप नहीं पाएंगे। समय ज़्यादा लगने की वजह से दूध कम होगा। तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें।